hatim उस आदमखोर का अंत करके उस कबीले के सरदार के पास जाते हैं और बताते हैं कि उस आदमखोर का खौफ हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है। वहीं जगीरा भी hatim को ढूंढता हुआ आ रहा होता है। तभी वह जैसे ही hatim को देखता है वैसे ही hatim पर हमला करने के लिए hatim की ओर बड़ी तेजी के साथ आ रहा होता है। तभी कबीले का सरदार कहता है, आप शहजादी को लेकर निकलिए, हम आपके दुश्मनों को यहीं रोकते हैं। उसके बाद hatim होबो और शहजादी वहां से निकलते हैं। वहीं कबीले वाले जगीरा के आदमी पर हमला करते हैं और उन्हें hatim तक पहुंचने से रोकते हैं। वहीं दूसरी तरफ hatim वहां से भाग रहे होते हैं। वहीं दूसरी तरफ दज्जाल कहता है, न जाने किस किस की दुआएं काम कर रही हैं जो hatim मेरे बिछाए हुए मौत के जाल से जिंदा निकल गया। वहीं दूसरी तरफ hatim भागकर किसी दूसरे स्थान पर होते हैं और hatim कुछ सोच रहे होते हैं। तभी शहजादी पूछती है, किस ख्याल में डूबे हुए हो hatim? तभी होबो कहता है, और किसके ख्याल में गुम होगा, एक जैस्मिन ही तो है जो इसकी दिल की मालिका है, पाकिस्तान की शहजादी जैस्मिन। अब सातवां सवाल हल होगा, जैस्मिन और hatim एक दूसरे से शादी कर लेंगे। वहीं जगीरा के सिपाही भी आ रहे होते हैं। तभी hatim उनका आवाज़ जैसे ही सुनते हैं वैसे hatim वहां से निकल जाते हैं और जंगल के रास्ते आगे बढ़ते हैं। वहीं दूसरी तरफ जफाल में किसी के हंसने की आवाज़ सुनाई देती है। तभी नजूमी कहता है, जादूगर बादशाह, शैतान के आगों की रोशनी देखो, यह रोशनी इस बात का ऐलान कर रही है कि तीन दिन बाद तुम दुनिया के तख्त पर बैठोगे और तुम शहंशाह आलम बनोगे, hatim तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। वहीं दूसरी तरफ hatim जंगल से आगे बढ़ रहे होते हैं। तभी शहजादी कहती है, hatim इससे पहले जगीरा हम तक पहुँचे, हमें समा तक पहुँचना चाहिए। और वे जंगल के रास्ते समा के महल की ओर निकल पड़ते हैं और वहीं जगीरा भी समा के महल की ओर आ रहा होता है। वहीं दूसरी तरफ hatim जंगल के रास्ते जंगल को पार करते हुए समा के महल के पास पहुंच जाते हैं। महल के सामने पहुंचने के बाद वे तीनों महल के अंदर प्रवेश करते हैं। महल के अंदर जाने पर उनके सामने शहजादी समा बैठी होती हैं। तभी शहजादी समा को गोरे हयात तक ले जाने के लिए कहती हैं। वहीं जगीरा भी समा के महल तक पहुंच चुका होता है और वह दरवाज़ा खटखटाता है और समा को दरवाज़ा खोलने के लिए कहता है और कहता है, मैं जानता हूँ hatim हो वो शहजादी अंदर ही हैं, दरवाज़ा खोलो। तभी शहजादी समा उन तीनों को अपनी जादू शक्तियों की मदद से वहां से सीधे गोरे हयात तक पहुंचा देती हैं। वहां पहुंचने के बाद होबो कहता है, यह कैसी जगह है शहजादी, यहाँ तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है, कहाँ है गोरे हयात? तभी शहजादी अपनी शक्तियों की मदद से वहां पर गोरे हयात को प्रकट करती हैं। तभी गोरे हयात से रोशनी पूरे आसमान में फैलने लगती है। वहीं दूसरी तरफ जगीरा अपने जादू शक्तियों की मदद से समा के महल का दरवाज़ा तोड़कर समा के महल में अंदर प्रवेश करता है और समा से hatim के बारे में पूछता है, लेकिन शहजादी समा उसे कुछ भी नहीं बताती। तभी वह शहजादी समा से कहता है, समा, या तो तुम मुझे hatim के पास भेज दो या फिर वह जादू छड़ी मुझे दे दो। लेकिन शहजादी उसे जादू छड़ी नहीं देती और उस पर हमला करती हैं। तभी जगीरा भी उन पर हमला करता है और वे दोनों एक दूसरे पर काफ़ी समय तक हमला करते हैं। लेकिन अंत में जगीरा शहजादी को ख़त्म करके वह जादू छड़ी ले लेता है। उसके बाद वह जादू छड़ी की मदद से hatim के पास पहुंच जाता है। वहां पहुंचने के बाद वह hatim पर हमला करता है। तभी जगीरा hatim के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। वे दोनों एक दूसरे पर काफ़ी समय तक हमला करते हैं, लेकिन लड़ाई के अंत में hatim जगीरा पर तलवार से वार करके उसे हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देते हैं। वहीं आसमान में गोरे हयात की शक्तियों की मदद से तीन सूरज उगने लगता है और वे तीनों सूरज आपस में मिलकर एक हो जाते हैं। तभी आवाज़ आती है, hatim, dajjal का सातवां सवाल है, क्या जो नसीब में लिखा है वही होता है या इंसान अपनी मेहनत से, ताकत से, सोच से नसीब का लिखा हुआ बदल सकता है? इतना बताकर वे शक्तियाँ वहाँ से गायब हो जाती हैं। hatim का सातवां सवाल मिल रहा होता है और ये सब कुछ dajjal भी देख रहा होता है। तभी नजूमी कहता है, जादूगर बादशाह, ये hatim किस धातु का बना हुआ है? तुमने अब तक उसके रास्ते में जितने भी मुश्किलें खड़ा की वह उन सबसे जीतता हुआ आगे बढ़ गया। वह हर मुश्किलों को आसान करता हुआ आगे निकल जाता है और आखिरी सातवां सवाल उसे मिल गया है। तभी dajjal कहता है, लेकिन जो भी हो नजूमी, अब hatim के पास सिर्फ तीन दिन बचा है और उसे अभी भी सातवें सवाल का जवाब ढूंढना है। वहीं दूसरी तरफ दुर्गापुर में सुनैना को पता चल जाता है कि hatim को सातवां सवाल मिल गया है। बस उन्हें इंतजार होता है hatim के सातवें सवाल का जवाब मिलने को, ताकि शहजादे सूरज फिर से पूरी तरह से ठीक हो जाएं। वहीं दूसरी तरफ hatim को सातवां सवाल मिलने के बाद शहजादी उन्हें आगे बढ़ने के लिए एक जादुई कालीन देती है। उसके बाद शहजादी hatim से विदा लेकर गोरे हयात की मदद से अपने सल्तनत चली जाती है। उसके बाद hatim भी अपने सफ़र पर आगे बढ़ते हैं। वहीं दूसरी तरफ dajjal hatim को ख़त्म करने के लिए अपने कुछ शैतानी फौज को भेजता है। वहीं दूसरी तरफ hatim उस कालीन पर बैठकर जा रहे होते हैं। उनके काफ़ी दूर चलने के बाद dajjal के सिपाही भी उनका पीछा कर रहे होते हैं। तभी dajjal की शैतानी फौज hatim के सामने आकर खड़ी हो जाती है और उन्हें रोकने की काफ़ी कोशिश करती है और hatim को आगे बढ़ने नहीं देती और वे देखते देखते hatim पर हमला करने लगते हैं। तभी hatim भी उन पर तीर से वार करते हैं और उन दोनों के बीच बहुत ही भयंकर और ख़तरनाक लड़ाई शुरू हो जाती है और ये लड़ाई काफ़ी समय तक चलती है। तभी देखते देखते अचानक hatim और hobbo उस कालीन से नीचे गिरने लगते हैं और वे नीचे गिरते गिरते किसी अजीब सी जगह पर पहुंच जाते हैं। उस अजीब सी जगह पर गिरने के बाद उनके देखने में पता चलता है कि वह बहुत ही अजीब सी जगह होती है। तभी hobbo कहता है, hatim hatim हम ये कहाँ आ गए? लगता है हम ज़मीन के अंदर आ गए हैं, अब हम यहाँ से कैसे निकलेंगे?
और वे ऐसे ही कुछ बातें कर रहे होते हैं। तभी अचानक वहाँ एक तेज़दार तूफान पैदा हो जाता है और उस तूफान में बड़े बड़े कागज़ के पन्ने उड़ते हुए उनकी तरफ आ रहे होते हैं। तभी होबो कहता है, hatim ये कागज़ कहाँ से आ रहे हैं? तभी होबो उनमें से एक कागज़ को उठाते हैं। उस कागज़ को उठाने के बाद उस कागज़ को देखते हैं, जो कि उस कागज़ में कोई चित्र बना होता है, जो कि वह किसी और का चित्र नहीं बल्कि hatim और होबो का ही चित्र होता है, जो कि उनके आने से पहले का ही चित्र लग रहा था। तभी होबो कहता है, hatim ये तो हमारी तस्वीर है, लेकिन ये कैसे हो सकता है? ये तो हमें पता भी नहीं था कि हम इस जगह आएंगे, हमारी यह जगह की तस्वीर। तभी होबो दूसरा कोई तस्वीर उठाते हैं और उसे भी hatim और होबो देखते हैं। इसमें hatim और होबो का ही तस्वीर बना होता है। तभी hatim कहते हैं, जिसने भी ये तस्वीर बनाई है वो हमारे बारे में सब कुछ जानता है। तभी तो हम जब dajjal के हमले से गिर रहे थे उसने भी वह तस्वीर बना दी है। और होबो कहते हैं, यह जो कोई भी है वह यही कहीं है, हमें उसे ढूंढना चाहिए, वही हमें यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता बता सकता है। तभी होबो एक दूसरी तस्वीर देखते हैं जो उनके आगे की तस्वीर बनी होती है, जो कि कुछ पल के बाद की तस्वीर होती है, जो कि अभी तक हुआ नहीं था। तभी होबो कहता है, hatim ये हमारे सुरंग के अंदर जाने की तस्वीर है, जो कि अभी तक हम सुरंग के अंदर घुसे भी नहीं हैं। उसके बाद hatim और होबो फैसला करके उस सुरंग के अंदर जाते हैं। अंदर जाने के बाद hatim अपने बचपन की तस्वीरें देखते हैं और थोड़ा अंदर जाते हैं तो वे अपने सात सवालों के सफ़र में बिताए हुए उन सभी तस्वीरों को देखते हैं। और वे जैसे जैसे अंदर जाते हैं वे अपनी पुरानी तस्वीरों को देखते हैं, जहां पर hatim से जुड़ी हुई सारी तस्वीरें होती हैं जो कि hatim ने अपने बीते हुए सवालों के सफ़र में व्यतीत किया था। एक एक करके hatim हर तस्वीरों को देखते हैं। उन तस्वीरों को देखते हुए hatim और होबो आगे बढ़ते हैं। तभी hatim वहां पर एक ऐसी तस्वीर देखते हैं जो कि उस तस्वीर में बने शख्स hatim से मिले ही नहीं थे। तभी वह शख्स वहां पर आता है और वह कहता है, अब हम मिलेंगे। और वह कहता है, इस तस्वीर में मैं ही हूँ तुम्हारे साथ, तुम यहाँ से निकलना चाहते हो ना? और वह hatim को और अंदर ले जाता है और कहता है, इस रास्ते से सीधे चले जाओ, ऊपर पहुँच जाओगे। लेकिन hatim रुक जाते हैं। तभी वह कहता है, रुक क्यों गए? तुम्हारे पास सिर्फ दो दिन बचे हैं तुम्हारे सातवें सवाल का जवाब ढूंढने के लिए। तभी hatim कहते हैं, लेकिन आपने उनमें से किसी भी तस्वीर में हमें इस रास्ते से जाते हुए नहीं दिखाए, इसका मतलब इस रास्ते से हम कभी नहीं जाएंगे। तभी वह कहता है, मेरी पहचान कातिबे तकदीर है, इस दुनिया की हर चीज़ की तकदीर मैं लिखता हूँ। तभी hatim कहते हैं, तो बताइए हमारी तकदीर में क्या लिखा है? तभी वह कहता है, मुझे नहीं मालूम। तभी hatim कहते हैं, आपको सब पता है लेकिन आपको बताना होगा, लेकिन आप बता क्यों नहीं रहे हैं? तभी वह कहता है, hatim तुम ठीक कह रहे हो, मैं सब कुछ जानता हूँ लेकिन बताना नहीं चाहता, इसलिए नहीं बताना चाहता कि तुम्हारी ज़िंदगी को खतरा है। तभी hatim कहते हैं, जब से मैं यमन से निकला हूँ खतरों से ही खेलता आया हूँ। तभी वह कहता है, मगर मैं कहूँ तुम्हें कुर्बानी देनी पड़ेगी तो?
तभी hatim कहते हैं, दुनिया की भलाई के लिए मैं अपनी जान की कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ। तभी वह कहता है, तुम्हारा सामना दज्जाल से होगा, तुम्हारे सातवें सवाल का जवाब शहर जफ्फार में मिलेगा, वह भी दज्जाल के महल में। अगर तुम्हें इस सवाल का जवाब पाना है तो तुम्हें दज्जाल के महल में घुसकर शैतानी आग को मिटाना होगा, और यह काम अपनी जान पर खेलकर ही हो सकता है, और यह खेल तुम्हारी ज़िंदगी का आखिरी खेल होगा। तभी होबो कहते हैं, तो क्या आप हमें hatim का भविष्य दिखा सकते हैं? तभी होबो के कहने पर वह hatim का भविष्य दिखाता है, जिसमें hatim दज्जाल का अंत करते हुए दिखाई दे रहे थे। यह देखकर hatim और होबो बहुत खुश होते हैं। तभी वह दूसरा तस्वीर दिखाता है जिसमें hatim मरे पड़े होते हैं। यह देखकर hatim और होबो दंग हो जाते हैं। तभी होबो पूछते हैं, क्या मतलब है इसका? तभी वह बताता है, hatim की मौत दज्जाल के हाथों ही लिखी है, यही hatim के नसीब में लिखी है। अगर इन्हें सातवें सवाल का जवाब पाना है तो इन्हें मरना होगा। तभी होबो कहता है, हमें सातवां सवाल नहीं चाहिए, चलिए hatim. लेकिन hatim पीछे नहीं हटते। तभी hatim सातवें सवाल के सफर पर निकलने से पहले लोगों से किए हुए वादे को याद करते हैं, जो वादा hatim ने शहजादे विशाल से किया था, जो सुनैना से भी किया था। तभी hatim कहते हैं, मैं तैयार हूँ जवाब पाने के लिए, मैं दज्जाल के महल में जाऊंगा, मुझे जाना ही होगा। उसके बाद hatim और होबो कालीन पर बैठकर जफ्फार की ओर निकल पड़ते हैं। तभी होबो कहता है, हम कहाँ जा रहे हैं hatim? तभी hatim कहते हैं, तुम्हें मालूम नहीं है कि हमें सातवें सवाल का जवाब के लिए दज्जाल के महल में जाना ही होगा। और होबो कहता है, तुम्हें पता भी है कि तुम्हारी मौत जफ्फार में ही होगी? तभी hatim कहते हैं, नहीं होबो, मेरी मौत सातवें सवाल के जवाब पाने के बाद होगी। मैं दुनिया को शैतानी हुकूमत से बचाने का फर्ज निभाकर मरना चाहता हूँ, सुनाना को दिया हुआ वचन निभाकर जाना चाहता हूँ। तभी होबो hatim को समझाने की कोशिश करते हैं कि hatim, तुमने कभी सोचा है कि तुम्हारे बगैर जैस्मिन का क्या होगा, तुम्हारे अब्बू और अम्मी क्या क्या होगा? दूसरों के चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए तुम जैस्मिन की मुस्कुराहट को नहीं छीन सकते hatim. तभी hatim होबो को काफ़ी समझाते हैं कि होबो, हम ऐसा नहीं कर सकते, हमें सातवें सवाल का जवाब पाने के लिए जफ्फार जाना ही पड़ेगा। तभी hatim सातवें सवाल के सफ़र पर निकलने से पहले वे उन पलों को याद करते हैं जो उन्होंने सफ़र पर आने से पहले बिताए थे। उसके बाद hatim और होबो कालीन पर बैठकर आगे जा रहे होते हैं। तभी hatim कहते हैं, होबो यमन आ गया, चलो अब आखिरी जंग से पहले अम्मी और अब्बू हुजूर से दुआएं ले लेते हैं। और hatim होबो को समझाते हैं कि होबो, एक बात याद रखना कि तुम कातिबे तकदीर का जिक्र किसी से नहीं करोगे। उसके बाद hatim और होबो यमन उतरने के लिए आगे बढ़ते हैं।